ग्रुप में डाल को पूरा ज़रूर देखें। Then let's start. It had rained heavily all night. पूरी रात बहुत भारी वर्षा हुई। The sunlight was a little pale. का प्रकाश थोड़ा मध्यम। Teddy, a young boy of ten, ran out into the garden. Teddy जो कि एक युवा लड़का है दस वर्ष का, वो अपने बगीचे में दौड़ता हुआ आता है। He saw a mongoose lying wet and still on the grass. वो देखता है कि उसके बगीचे में घास पर एक नेवला पड़ा हुआ है। Here is dead mongoose. यह एक मरा हुआ नेवला है। Teddy called out to his mother. Teddy अपने माँ को बुलाकर लाता है। Let's bury him. इसको यहाँ से हटा दिया जाए। No said Teddy's mother. Teddy की माँ कहती हैं नहीं। His heart is beating faintly. उसका हृदय धीरे धीरे धड़क रहा है। Perhaps he will live. हो सकता है कि वह जीवित हो जाए। Let's take inside and dried him. इसको हम घर के भीतर ले चलते हैं और इसको सुखाते हैं। Teddy's father wrapped him up in an old woollen muffler and placed him near the fire. Teddy के पिताजी उस नेवले को मफलर से अच्छे से उसको सुखाते हैं और उसको आग के पास ले जाके रख देते हैं। The mongoose sneezed. नेवला कांप रहा होता है। Teddy and his parents were delighted. Teddy और उसके माता पिता जो है वो उसको उसकी सेवा देखभाल करते हैं। They give him some meat and then took him outside. वे उसको खाने के लिए कुछ मांस देते हैं और उसे बाहर रख देते हैं। He sat in the sun and shook his fur till it was quite dry. वह सूर्य के प्रकाश में जा बैठता है और अपने बालों को, जो उसके घने बाल हैं, उसको खूब अच्छे से सुखाता है। He then shook his long fluffy tail. उसके बाद वह अपने लंबी पूंछ को भी सुखाता है। Till it look like a bottle brush, जब तक कि वह बोतल ब्रश की तरह न दिखाई देने लगे तब तक वह उसे सुखाता है। He started taking an interest in Teddy and the things around him. वह टेडी और उसके आसपास की चीज़ों में रुचि लेने लगता है। He followed Teddy around the house and into the garden. वह टेडी के चारों तरफ घर में और बगीचे में है। At night he slept in Teddy's, और रात के समय में वह टेडी के कमरे में ही सोता है। In the morning he came to breakfast sitting on Teddy's shoulder. सुबह में वह सुबह का नाश्ता टेडी के कंधे पर बैठकर करता है। Teddy gave a banana and a boiled egg. Teddy उसे केला और उबाला हुआ अंडा देता है। The mongoose enjoyed his breakfast. Mongoose नाश्ते को अच्छी तरह से खाता है। Soon Teddy and the little mongoose became very good friends. जल्दी ही टेडी और उस छोटा नेवला बहुत अच्छे मित्र बन जाते हैं। The mongoose would run through the tall grass crying Rikki Tikki Tikki. छोटा नेवला धीरे धीरे भागता है घास पर, घास के ऊपर, और उसमें आवाज़ आती है Rikki Tikki Tikki. Teddy used to laugh at him. यह देखकर टेडी उसके ऊपर हंसता है और उसे रिक्की टिक्की तवी नाम देता है। टेडी उस नेवले का नाम रिक्की टिक्की तवी रखता है।
One morning, एक सुबह, Rikki Tikki was wandering about in the garden. Rikki Tikki बगीचे में घूम रहा होता है। There he saw Nag, big cobra and his wife Nagin. वह वहाँ पर एक बड़े कोबरा सांप को नाग और नागिन दोनों जोड़ियों को देखता है। Cobras and mongoose are old enemies. नेवला और सांप दोनों में बहुत पुरानी दुश्मनी है। Although Rikki Tikki was young, he knew that the main purpose of a mongoose life is to fight and kill snakes. यद्यपि रिक्की टिक्की बहुत ही छोटा था, लेकिन वह जानता था कि नेवला और सांप के बीच का जो जीवन है वो लड़ना और उसको मार गिराना है। अर्थात नेवले का जीवन ही बना है सांप को मार गिराना। सांप को मारने के लिए ही उसका जीवन बना है, क्योंकि नेवला और सांप बहुत ही बड़े दुश्मन हैं। Nag also knew that a mongoose in the garden meant death him and his family. नाग भी यह जानता है कि अगर बगीचे में नेवला है, इसका मतलब कि उसके और उसके परिवार की मृत्यु निश्चित है। He was a full grown snake and measured five feet from the tip of his tongue to the end of his tail. वह बहुत ही लंबा सांप है, लगभग पाँच फीट, और उसकी जीभ भी बहुत ही लंबी है। Rikki Tikki was still a baby. Rikki Tikki एक छोटा सा नेवले का बच्चा है। He told himself, I won't fight Nag and Nagin when they are together. वह अपने आप से कहता है कि जब नाग और नागिन साथ हैं तो मैं इन दोनों से लड़ नहीं सकता। So he jumped up high in the air and ran away. इसलिए वह कूद करके वहाँ से भाग जाता है। It was right it was night. रात का समय था। Teddy carried Rikki to bed. Teddy Rikki को अपने बिस्तर पे लेकर आता है। As soon as the boy was asleep, Rikki went off for his nightly walk around the house. जैसे ही टेडी सो जाता है, जैसे उसको नींद आने लगती है, रिक्की अपने रात्रि में टहलने के लिए वह घर से बाहर जाता है। Suddenly the silence was disturbed by a faint noise. अचानक ही जो शांति का वातावरण है वो एक प्रकार के आवाज़ से गूंजता है। It was coming from the bathroom of Teddy's parents. ये आवाज़ टेडी के माता-पिता के बाथरूम की तरफ से आता है। Rikki Tikki quickly entered the bathroom. Rikki Tikki जल्दी ही बाथरूम में प्रवेश कर जाता है। He could hear Nag and Nagin talking on the other side of the bathroom drain. वह देखता है कि नाग और नागिन एक दूसरे से बाथरूम के ड्रेन पर बातें कर रहे हैं। Nagin was telling her husband. नागिन अपने पति से कहती है, मीन्स नाग से कहती है, bite and kill all three people in the house. काट करके इन इस घर में रहने वाले तीनों लोगों की हत्या कर दो। The mongoose will go away when there is no one left in the house. ऐसा सोचकर mongoose ने, जब आप तीनों को काट देंगे तो mongoose अपने आप ये घर छोड़कर चला जाएगा। We will then have the garden to ourselves. तब ये बगीचा हमारा हो जाएगा। Then Rikki Tikki saw Nag slithering into the bathroom through the drain. तब रिक्की टिक्की देखता है कि नाग है वो बाथरूम के ड्रेन पर से सिसकियाँ लगा रहा है। Although Rikki Tikki was very angry, यद्यपि रिक्की टिक्की को बहुत गुस्सा आता है। He was also a little scared. वह थोड़ा सा डर भी जाता है। Nag was so big and poisonous. नाग है वो बहुत ही बड़ा और जहरीला है। Nag waited for Teddy's father to come to the bathroom. Nag Teddy के पिता का बाथरूम में आने का इंतज़ार करता है। He knew he would come at midnight. वह जानता है कि वे आधी रात को आएँगे। So he coiled himself up till he looked like a length of rope arranged in the shape of a circle. इसलिए वह अपने शरीर को एक कॉयल की तरह गोलाई में रहता है। Then he went to sleep और वह सो जाता है। Rikki Tikki was hiding behind the door and watching Nag. Rikki Tikki door के पीछे, दरवाजे के पीछे छुप जाता है और नाग को देखने लगता है। When Nag was fast asleep, जब नाग को तुरंत ही नींद आने लगती है, Rikki Tikki jumped on his head and dug his teeth into the snake's flesh. Rikki Tikki कूद करके नाग के सिर को पकड़ लेता है अपने दांतों से। Nag was furious. नाग इधर उधर छटपटाने लगता है। He threw his head from side to side and poor Rikki Tikki was thrown against the wall again and again. नाग जो है अपने सिर को इधर उधर तेजी से झटकने लगता है, जिससे कि रिक्की टिक्की का जो शरीर है वो बार बार दीवार से टकराता है। Did not let go his hold of Nag's head. वह नाग के गर्दन को, सिर को एकदम से पकड़ करके रखता है। During this struggle Nag's tail upset the mug and soap dish. इस संघर्ष के दौरान नाग की पूंछ मग और सोप डिश को नीचे गिरा देती है। They fell to the ground with a loud thud. वे बहुत ही तेजी के साथ, आवाज़ के साथ ज़मीन पर गिरते हैं। Rikki Tikki thought he was going to die suddenly. Rikki Tikki यह सोचता है कि अब मैं मर जाऊंगा। Suddenly the wild struggling stopped. अचानक ही ये संघर्ष समाप्त हो जाता है। Nag's head dropped down and did not move again. नाग का सिर नीचे नीचे चला जाता है और फिर इधर उधर नहीं होता। Teddy's father, who had entered the bathroom on hearing the loud thud, had killed with him with a gun.
टेडी के पिता जो कि बाथरूम में सॉफ्ट डिश और मग की आवाज़ को सुन करके आते हैं, वे बंदूक की सहायता से उस नाग को मार देते हैं। He picked up the bleeding Rikki Tikki and went back to his bedroom. वह खून से नहाए हुए रिक्की टिक्की को उठाते हैं और अपने बेडरूम में चले जाते हैं। He asked his wife to put some medicine on Rikki's wound. वह अपनी पत्नी से कहते हैं कि रिक्की के इस घाव को आप दवा लगा करके उसकी दवा, उसके घाव पर दवा लगा दीजिए। I have killed the snake, he said. वो कहते हैं कि मैंने सांप को मार दिया है। But it is Rikki Tikki who has saved our lives. लेकिन यह रिक्की टिक्की है जिसने कि हमारा जीवन बचाया है। Teddy's mother washed Rikki's wound with medicine. Teddy की माँ रिक्की के घाव को मेडिसिन से, दवाई से साफ करती हैं। She patted his poor sore head and gave him some toffees. वह उसके सिर को सहलाती हैं और उसे चॉकलेट टॉफ़ीज़ खाने देती हैं। Rikki Tikki was happy. Rikki Tikki बहुत खुश हो जाता है। He fluffed up his tail and off to Teddy's room. वह अपनी पूंछ को ऊपर करके और टेडी की रूम की तरफ भाग जाता है। इस तरह से इस चैप्टर में हमने देखा कि किस तरह टेडी ने नेवले की जान बचाई और नेवला ने उसके बदले में टेडी के परिवार वालों की जान किस तरह से बचाई, वो इस पाठ में हम देख सकते हैं। किस तरह से जान पर खेल कर भी उसने नाग को, नाग से लड़ा और टेडी के परिवार वालों को उसने नाग के काटने से बचा लिया। तो इस तरह से ये जो चैप्टर है Faithful mongoose, वो एक नेवले, टेडी के परिवार।